असलाम अलेकूं यूवार्स कैसे हैं आप सब लोग आज हम बनाने जा रहे हैं शक्कर पारे तो चलिया यह देख लेते किस तरीके से बनाना है बिस्मिल्ला की वरकत यह मैंने आधा किलो मैदा ले ली मैदे को मैं अच्छे तरीके से छान रही हूँ कोई गुठली कोई डस्टी में अलब कोई कच्रा वगयरा ना रहें इसके अंदर कुछ भी हो जाता हो सकता है इसको चान लेंगे अच्छी तरीके से इसके अंदर एक चूटकी मैंने इलाइची पाउडर डाल दी इसके बाद में मैं इसमें बेकिंग पाउडर दाल रही एक हलका सा एक मुटलब हमारे शकरपारे में खस्ता पराने के लिए ये डाल देंगे इसमें और हलका सा नमक डालना है मैं नमक डालना भूल गई तियाब जरूर से डालिएगा उसको अच्छी तरीकिसे मिक्स करके इसको साइड में रख देंगे सूखी चीजों को इसके बाद हम इसमें क्या डाले कि हम देखते हैं इसको एक तरफ करके रख देंगे सबीच में गोल एक गोला बनाकर उसके बाद मैंने अबी ये कडाई चडाई हूँ कडाई में मैंने आधि कटोरी दूड डाली और उसके हिसाब से आधिकटोरी शक्कर डाली और शक्कर पारे में मेरे हाथ से शक्कर थोड़ी कम हो गई थी इसलिए आप अपने हिसाब से डालिएगा आपको जितनी चाहिए शक्करपारे मीठे ही अच्छे लगते हैं इसको अच्छे से पकने देंगे जोश आ गया कि इसके बाでは पर ग्याज ojos बंद कर देंगे एक उबाल आने के बाद में इस देखो ग्याज ojos बंद कर देंगे अब इसको थोड़ा सथनड़ा कृड़ वने देंगे और उसके भार में फिर हम यह जो हमने मैदा चान करके सइड में रखे तो उसके अंदर यह मिख्सचर डाल देओं हमारा दूट चकर और घी वाला और उसको अच्छे तरीकथे mix कर लेंगे अगर गरम हो तो आप चमासे करना ये हलका सा गरम था तो मैंने चमासे कि उसके बाद में फिर ये मैदे में मिक्स होने के बाद में अच्छे तरीके से थोड़ा ठंडा हो चुका था फिर मैंने हाथ से कर ली थी आप दो भी बिलकुल ऐसे कीजिएगा देखो मैं कैसे हाथ से मसल रही हूँ, उसके अंदर जो हमने बेकिंग पाउडर डाले, इलाईची पाउडर डाले, ये सब चीजे अच्छे से उसमें मिक्स हो जाए, तो इसको हमें अच्छे तरीके से मिक्स करते रहना है उसके बाद मैं ये पानी का चीटा लगा रही हूँ, मैं थोड़ा इसमें डाल रही हूँ, पानी की ज़रूरत लगी मुझे तो मैंने बस ऐसे एक डो बना के रख दी हूँ, ये डो हमें ज़्यादा बिल्कुल जैसे हम आटा गुनते हैं रोटी के लिए वैसे बिल्कुल भी नहीं गुनना है ऐसा मतलब इसमें परते आनी चाहिए, ऐसा करना है हमें, देखिए किसे लेयर्स दिख रहे हैं इसमें, तो इसको ज़्यादा मालिश मसाज नहीं करेंगे, इसके बाद हम इसको एक प्लेटफर्म के ओपर इसको अच्छे तरी किसे जैसे रोटी बेल ते न, वैसे बेल लें रखते हो, मेरे पास में था तो पिज़ा कटर मैंने उसी सी दे दी, इसको अम अच्छे से शेप दे के कट कर लेंगे, जिपनी साइज हमें रखनी है, स्क्वेर में रखते हो, डायमंड शेप में रखते हो, जैसे आपको चाहिए वैसे, आप यह जो चम्मश होता है, हमारा पूरी बनाने का, उससे भी कर सकते हैं, उसको शेप देने के लिए, बहुत अच्छे से शेप आ गया था इससे, इसा कटर से, और इसमें परते ही माशाल बहुत अच्छे से आई थी, इतनी साइज आपको रखनी, आप चाहो तो इसको और मोटा रख सकते हो, लेकिन मुझे जितनी ज़रूरती उतनी रखी मैंने, यह मैं दूसरा बैच कट कर ले रही हूँ, इसना आधा गिलो में मेरे माशाल ला से शक्कर पारे अच्छे से, ज़्यादा काफी बनकर बड़े, बनकर तयार हुए, और इसके जो गूले थे, आटे के, वो दो बनकर तयार हुए तो बड़े-बड़े, जैसे मैंने एक पहले कर ली और एक यह अभी कर रही हूँ, और इसको मैंने प्लेट भी निकाल ली, इस तरीके से, आप यह ऐसे बनाना, तेल गरम को रख देंगे अभी, यह कड़ाई में मैंने तेल गरम के लिए चड़ा दी हूँ, इसमें अब हमारे शकरपारे डाल देंगे हम, तेल को जाधा हमें गरम नहीं करना है, अगर जाधा हम जोश गरम कर लेंगे पहले से, और उसके अंदर फिर शकरपारे डालेंगे, तो फिर क्या है, वो जल्द बाजी में है न, तेल जाधा गरम होगा उसकी वज़े से यह ब दीमी उसके बाद थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे फ्लेम को आप बढ़ा सकते हो अंदर से क्रिस्प होने चाहिए ना तो अंदर से क्रिस्प नहीं होते है अगर हम फास गैस के उपर अगर फ्राय करेंगे तो इसलिए दीमी आज पर करें एक बैच फ्राय होने के लिए कम से कम मुझे साथ से आठ मिनेट लग गए थे माशालला से देखो कितना अच्छा कलर आया है और परते भी कितने अच्छी से खुल गई है इसके बनकर भी माशालला से बहुत अच्छे से तैयार हुए थे इसको अब निकाल लेंगे प्लेट में प्लेट में निकालने के बाद में इसको हम सर्फ करेंगे अभी बहुत क्रिस्पी और बहुत अच्छे बनेते आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है अच्छे लग रही है तो लाइक शेर सब्सक्राइब कीजिए मेरी वीडियो को सपोर्ड कीजिए मुझे अपने रिलेटिव में शेयर कीजिए मेरी वीडियो को प्रिस्पी बहुत अच्छे बने थे यहां तो मैं देखो किसे चूरा हुजा रहे है ठीक है लेर्स माशालला बहुत अच्छी बनी थे इसके चलिए दूआ में याद रखिए मिलते हैं किसी अच्छी से वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिस टेक केर बाई